नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक नई वीडियो में इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा करनाटक के महान संत स्री कनकदाजी का जनमस्थान जो की बाड़ा सिगाउन जिला हावेरी में पड़ता है अभी मैं हूँ बैंगलोर मुंबई हाइवे पे और ये जो आप सामने विल्डिंग देख रहे हैं ये है करनाटका की सुवन विधान सोधा जो की बेलगाम डिस्टिक में इस्थित है आपको मैं जानकारी के लिए बता दूँ कि करनाटक में दो विधान सभाएं हैं एक और इसका नाम है सुवन विधान सोधा इन दो भाईयों के साथ लिफ्ट लेके आये हैं यहां पर और अब पहुंच चुके हैं कनकतास पैलिस बाड़ा सिक गाउन तो शिक गाउन से यहां तक जो कनकदास जी का पैलिस है वहां तक हम पहुंच चुके हैं और इधर देख सकते हैं सामने कनकदास जी का पैलिस है और यहां से यहां तक बस वगयरा कोई नहीं आती है बंकापुर बगल में है वहां तक बस आती है लेकिन वहां से भी 3-4 km पड़ जाता और ये शिगाओं जो टाउन है यहां का वहां से लगभगव 6 km की दूरी पर है तो ये फिलिया लगी हुई हैं हम लोग वहां से आए हैं तो चलिए दिखाते हैं आपको तो यहां पर ये कनकदास जी की स्चेचियों लगी है काफी बड़ी सी और यहां पर ये फिर शुरू होता है कनकदास जी का महल ये इधर साइड में दो तोपे रखी हुई है ये देखें और ये है महल चलिए जिलते हैं अंदर और महल को दिखाते हैं कि अच्छेट कि अच्छा अच्छा कोशी आइज बाता है कि अप्सक्तनट सकता समुल कि यहां पर साइड साइड में कुछ मियूरल्स बने हुई है तो वह आप देखिए और यहां पर सारा सब कुछ कंडर में ही लिखा हुआ है कि इंग्लिश में कुछ नहीं लिखा हुआ है ना हिंदी में लिखा हुआ है तो इस वज़े से मैं बता नहीं पाऊंगा यह क्या है और कैसे क्या है तो इस वज़े से आप लोग देख सकते हैं यहां पर और यहां पर एक बड़ी सी कनगदास जी की मूर्ति लगी हुई है और यहां पर यह इनको लिखते हुए दर्शाया गया है तो इन्हों ने भक कई सारे भक्त बदों की रचना की थी और तो इस वज़े से इन्हों ने देखिए यहां पर और बाहर जो शैनिक साइनिक रूप में मूर्त लगी थी तो असल में कनगदास जी एक साइनिक थे तो पहले सेनापती थे और कई युद्ध लड़े इन्होंने और कई सारे जीते तो युद्ध लड़ने के बाद इन्होंने काफी हरक्तपात देखा तो वहीं से इनका मन विचरित हो गया और व यहां से और इस साइड में यहां पर यह अंदर एक शक्षन है यहां पर भी चलते हैं और यहां पर कुछ अच्छी चित्रकलाएं बनी हुई हैं यह देखिए ओयल पंटिंग्स वगएरा इसको आप लोग देख सकते हैं मैं आपको देरे देरे बारी बारी से दिखाता हूँ कनगदाजी का जन्म 30 नौंबर 1509 इसवी को बाड़ा शिगाओं में एक भेंड़ पालक कुरुबा परिवार में हुआ था यह स्थान उस समय विजे नगर सामराजी का हिस्सा हुआ करता था इनके बचपन का नाम थिमपपा नायक था और इनके पिता का नाम बीरपपा तथा माता का नाम बच्चमा था कनकदाजी युवावस्था में एक सैनिक थे युवावस्था में किसी युद्ध के दोरान कनकदाजी की सेना विरोधी सेना से हार गई और इनके सहयोगी सैनिक भी मारे गई कनकदाजी युद्ध के मैदान में गंबीर रूप से घायल हो गए और युद्ध के बाद लोगों ने देखा कि कनकदाजी जीवित है मानिता यह है कि दैवी करपा से कनकदाजी को जीवनदान मिला लोग कथाओं में कहा जाता है कि युद्ध में गंबीर रूप से घायल हो जाने के बाद उन्होंने हर इनाम जपना सुरू कर दिया उनकी आखें बंद हो गई थी और उन्हें एक भिखारी दिखाई दिया कनकदाजी ने उससे पूछा तुम कौन हो तो भिखारी ने उत्तर दिया कि मैं तुम्हारे बुलाने पर आया हूँ कनकदाजी ने भिखारी को भगवान कृष्ण समझा और भगवान स्रीकृष्ण ने कनकदाज से उनकी तीन इक्षाएं पूरी करने की बात कही भगवान कृष्ण ने कनगदाश जी से सबसे पहले पूचा कि क्या तुम्हें खजाना चाहिए इस पर कनगदाश जी ने मना कर दिया कनगदाश जी ने भगवान स्री कृष्ण से तीन वर्दान माँगे पहला उनकी सभी चोंटें ठीक हो जाएं और वे सुस्थ हो जाएं और दूसरा उन्होंने वर्दान मांगा कि जब भी मैं आपको पुकारूं तो आप मुझे सरशरीर दर्शन दे और तीसरा वरदान उन्होंने मांगा कि आप मुझे अपने मूल रूप में दर्शन दे भगवान स्रीकर्षन जी ने कनक दाश जी की तीनों इच्छाएं पूरी की भगवान स्रीकर्षन जी को उनके मूल रूप में देखकर कनक दाश जी मंत्रमुग्द हो गए और इस घटना के बाद कनगदाज जी ने शैनिक पेशे को हमेशा हमेशा के लिए त्याग दिया और खुद को संगीत रचना, स्वाहित और श्रीहर के बारे में लोगों को दर्शन समझने के लिए समर्पित कर दिया उड़ूपी में एक ऐसी घटना घटित हुई जिसने कनगदाज जी को महांसंत बना दिया एक बार कनगदाज जी उड़ूपी के स्रीकृष्ण मंदिर में दर्शन कनने गए वहाँ के पुजारी ने कनकदाजी को कुरुबा जादिका होने के कारण मंदिर में घुसने नहीं दिया जिसके कारण कनकदाजी बहुत नाराज हुए और वे बाहर ही बैठ कर भगवान के भजन गाने लगे और दर्शन देने की पुकार करने लगे तब ही वहाँ एक चमतकार हुआ मंदिर की दीवार में दरार पड़ गई और भगवान स्रीकरण जी की मूर्थ मुड़कर कनकदाजी के सामने आगई इस प्रकार भगवान ने कनकदाजी को दर्शन दिये आज भी उड़पी के शिक्रिटन मंदिर में वो स्थान मौझूद है जिसे कनकना किंडी कहा जाता है इस घटना के वाद संथ कनकदाजी की प्रशिद्ध पूरे करनाटका में तीजी से फैल गई इसके बाद कनकदाजी ने अने को भजन, कीर्तन, अभंग, महा काव लिखे और लोगों को भगवान की भक्तिका मार्ग दिखाया सन 1619 इस्वी को कागिनेले नामकिस्थान पर कनकदाजी ने अपनी देह त्याग दी जहां पर आज कागिनेले कनक गुरपीठ इस्थित है हुआ है और यहां पर देख सकते हैं यह एक तम महल टाइप में है और यहां पर यह देखिया सिंगासन है यहां पर राजगदी होती थी और यहां पर कनकजाची बैठके अपने वंत्रिगणों से चर्चाएं करते थे और लोगों की समस्याइं सुनते थे तो यह देखिये आप यहां पर चारों तरफ और यह एक्जैक्ट पुराना जो महल था यहां पर जो खुदाई में निकला था वैसे ही यहां पर बनाया गया है नए तरीके से तो पहले कभी 400-500 साल पहले ऐसा महल रहा होगा अब चलते हैं उपर और उपर से आपको दिखाते ह ही महल पर एक जी हमैल हुआ हुआ है। झाल झाल तो ये था महान संत स्री कनकदाजी के जन्मस्थान बाड़ाशिक गाउं का वीडियो तो वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके बताइए वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए शेर करिए और चैनल को सब्सक्राइब जिरूर करिए धन्यवाद